नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं पिछले वीडियो में पूछे गए प्रश्न से। प्रश्न था कि भारतीय खाद्य निगम निम्न में से किस मंत्रालय के अंतर्गत है? तो चार ऑप्शन हैं और इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, उपभोक्ता मामले, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के टॉपिक की ओर। आज द हिंदू में पब्लिश आर्टिकल जिसका शीर्षक है the roots of the agricultural crisis run deep पर हम चर्चा करेंगे। यह आर्टिकल जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष कृषि सहायता तथा न्यूनतम समर्थन मूल्य से संबंधित विषय के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। तो चलिए देखते हैं इस आर्टिकल में आखिर क्या बातें लिखी गई है। हमें यह पता है कि पिछले पंद्रह दिनों से दिल्ली की सीमा पर किसानों का विरोध प्रदर्शन चल रहा है और पिछले पंद्रह दिनों से किसानों और सरकार के बीच वार्ता चल रही है। किसानों का यह जो विरोध प्रदर्शन हमें देखने को मिल रहा है, इसका कारण है सरकार के द्वारा लाया गया नया तीन कृषि कानून। ये तीन कृषि कानून जो संबंधित हैं कृषि विपणन से, जो संबंधित हैं कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग से और जो संबंधित है कृषि उत्पाद के भंडारण से। और ये जो नए तीन कानून सरकार के द्वारा लाए गए हैं, तो पहले के तीन कानूनों को सरकार ने बदल दिया है। अब ये पहले के तीन कानूनों को सरकार के द्वारा जो बदला गया है, तो किसानों के मन में यह आशंका है कि पहले से किसानों को जो कृषि क्षेत्र में सुरक्षा मिल रही थी वह नए तीन कानूनों से समाप्त हो जाएगी और इसका सीधा फायदा होगा निजी क्षेत्र को, निजी उद्यमियों को या कॉरपोरेट सेक्टर को। हालांकि इस गतिरोध को समाप्त करने के लिए सरकार के द्वारा किसानों के समक्ष नए प्रस्ताव रखे गए हैं, जिसमें कि सरकार ने मौजूदा तीन कानूनों में संशोधन की अपनी मंशा भी जाहिर की है। सरकार ने यह बात कही है कि प्राइवेट ट्रेडर्स के रजिस्ट्रेशन और एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट कमेटी के बाहर अगर कृषि उत्पाद की खरीद होती है तो फिर उस पर कर लगाने की व्यवस्था भी की जाएगी। और यह जो संशोधन का प्रस्ताव सरकार के द्वारा दिया गया है, इससे राज्य की शक्ति में वृद्धि होगी, राज्य इससे संबंधित कानूनों का निर्माण कर सकता है। इसके अलावा सरकार ने यह भी आश्वासन दिया कि अगर कृषकों और कॉरपोरेट सेक्टर के बीच में किसी प्रकार का विवाद होता है कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के संदर्भ में, तो फिर इसके निपटारे के लिए न्यायपालिका तक भी किसान जा सकते हैं। जबकि पहले यह प्रावधान था कि अगर इस प्रकार के विवाद होते हैं तो फिर समाधान के लिए स्थानीय अधिकारियों के पास जाना पड़ेगा।
और वहीं सरकार ने मिनिमम सपोर्ट प्राइस मैकेनिज्म को लगातार बनाए रखने का भी आश्वासन दिया है। लेकिन इन सब के बावजूद भी किसानों के द्वारा सरकार के इस प्रस्ताव को ठुकरा दिया गया है और किसानों का यह कहना है कि यह विरोध प्रदर्शन तभी समाप्त होगा जबकि सरकार नए तीनों कानूनों को वापस ले ले, लेकिन एमएसपी की गारंटी का आश्वासन भी बनाए रखे। आर्टिकल में यह बात कही जा रही है कि हो सकता है कि मौजूदा विरोध प्रदर्शन समाप्त हो जाए, इसका समाधान भी निकल कर आ जाए, लेकिन यह समाधान तात्कालिक राहत प्रदान करेगा। यह किसानों के लगातार बने रहने वाले मुद्दे जैसे कि किसानों की आय में गिरावट और कृषि क्षेत्र को सरकार के द्वारा मिलने वाले जो समर्थन की प्रकृति है उसमें गिरावट, ये मुद्दे लगातार बने रहेंगे। हम यह देखते हैं कि पिछले चार वर्षों में विभिन्न राज्यों में किसानों के द्वारा प्रदर्शन किए गए हैं। पिछले वर्ष तमिलनाडु के किसानों के द्वारा दिल्ली में लगभग 100 दिनों तक आंदोलन किया गया। महाराष्ट्र में कई अवसरों पर किसान लॉन्ग मार्च का आयोजन भी देखा गया और ठीक इसी प्रकार का विरोध प्रदर्शन राजस्थान, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, गुजरात, कर्नाटक और छत्तीसगढ़ में भी देखा गया। और तीन साल पहले मध्य प्रदेश के मंदसौर में किसानों के द्वारा जो विरोध प्रदर्शन किया जा रहा था तो उसमें हुई पुलिस फायरिंग में पांच किसानों की मौत भी हुई है। इसका अर्थ है कि किसानों का यह जो वर्तमान प्रदर्शन दिख रहा है यह कोई नया नहीं है, बल्कि यह पिछले कई सालों से चलता आ रहा है। हाँ, यहां पर यह है कि मौजूदा प्रदर्शन में मुख्य रूप से पंजाब और हरियाणा के किसान शामिल हैं, लेकिन इसके अलावा भी कई राज्यों के किसानों के द्वारा भी इन्हें समर्थन मिल रहा है। विभिन्न राज्यों में समय समय पर किसानों के द्वारा जो विरोध प्रदर्शन किए गए हैं, अगर इन विरोध प्रदर्शनों के कारणों पर हम गौर करें तो ये कारण लगभग समान है। ये कारण संबंधित हैं कृषकों की लगातार घटती हुई आय से, ये कारण संबंधित हैं कृषि क्षेत्र में लगातार ठहरे हुए मजदूरी से और कृषि क्षेत्र में घटते राज्य समर्थित सहायता से। मौजूदा संकट का निर्माण सरकार के द्वारा ऐसे समय में किया गया जब देश कोरोना महामारी से संघर्ष कर रहा था। इसी कोरोना वायरस के कारण लंबे समय तक देश में लॉकडाउन लगाया गया। लॉकडाउन के कारण पूर्ति पक्ष प्रभावित हुआ और पूर्ति पक्ष के प्रभावित होने से बाजार में मंदी की स्थिति आ चुकी है और इस मंदी की स्थिति में लोगों के समक्ष रोजगार के अवसरों की कमी है। अर्थव्यवस्था में आय में लगातार गिरावट देखी जा रही है और यह गिरावट महामारी के प्रारंभ होने से पूर्व से ही देखी जा रही है। अब यहां पर यह बात कही जा रही है कि अगर सरकार के द्वारा मौजूदा नए तीन कानूनों को वापस ले भी लिया जाता है तो यह भले ही कुछ समय के लिए किसानों के विरोध को दबा सकता है, लेकिन जब तक कृषि क्षेत्र में मौजूद संरचनात्मक कमियों को दूर नहीं किया जाएगा तब तक किसानों के इस क्रोध को, किसानों के इस विरोध को लंबे समय तक नहीं दबाया जा सकता है। उसका कारण यह है कि अर्थव्यवस्था की धीमी गति और कृषि उत्पादों की मांग में गिरावट के कारण कृषकों की आय पर अच्छा खासा असर पड़ा है। अगर कृषि क्षेत्र में मौजूदा चुनौतियों पर हम गौर करें तो हम यह देखते हैं कि ज्यादातर कृषि उत्पादों से कृषकों को उनका पारिश्रमिक भी प्राप्त नहीं होता है। उसके अलावा कृषि उत्पादों के मूल्य में इतनी अस्थिरता है कि किसान अब कृषि क्षेत्र में ज्यादा रुचि लेना पसंद नहीं कर पा रहे हैं। हालांकि उनके पास दूसरा विकल्प मौजूद नहीं है, इसीलिए वो कृषि क्षेत्र से जुड़े हुए हैं। उसके अलावा पिछले कुछ वर्षों में यह बात देखी जा रही है कि कृषि क्षेत्र को लेकर सरकार की नीतियां न केवल अविश्वसनीय रही है बल्कि मनमाना भी रही है। उसके अलावा अगर हम बात करेंगे मिनिमम सपोर्ट प्राइस की, तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस के रहने के बावजूद भी मिनिमम सपोर्ट प्राइस से सभी कृषकों को सुरक्षा और संरक्षण नहीं मिल पा रहा है। अगर फसलों की बात करें तो यह काफी हद तक चावल और गेहूं और, और कुछ हद तक दलहन तक सीमित है। सरकार के द्वारा भंडारण से संबंधित सुरक्षा देने के बावजूद भी कृषि उत्पादों के मूल्य में ठहराव या स्थिरता नहीं आ रही है और अर्थव्यवस्था के धीमेपन के कारण कृषि उत्पादों के मांग में गिरावट देखी जा रही है। और इसका सबसे अच्छा उदाहरण है गेहूं। अगर हम गेहूं के मूल्य में वृद्धि या मुद्रा स्फीति का आकलन होलसेल प्राइस इंडेक्स के संदर्भ में करें तो जुलाई महीने से लेकर अगले तीन महीने मतलब अगस्त, सितंबर और अक्टूबर में मुद्रा स्फीति के संदर्भ में गेहूं के मूल्य में गिरावट देखी जा रही है, भले ही सरकार के द्वारा गेहूं का रिकॉर्ड भंडारण किया गया हो। सरकार के द्वारा भंडारण की यह व्यवस्था न केवल गेहूं के मूल्य में गिरावट को रोक पाने में असफल हुई है, बल्कि भंडारण की पूरे देश में एक समान प्रकृति नहीं होने के कारण पूर्वी भारत के कई राज्यों में यह देखा गया है कि गेहूं को मिनिमम सपोर्ट प्राइस की तुलना में 20 से 40 प्रतिशत कम मूल्य पर बेचा गया है। और ठीक यही स्थिति धान की भी है। धान के संदर्भ में भी यह बात देखी गई है कि धान की बिक्री भी मिनिमम सपोर्ट प्राइस से कम मूल्य पर किसानों ने बाजार में किया है। और इससे भी बुरी स्थिति बाजरे की है, जहां पर यह देखा गया है कि कई राज्यों में बाजरे को मिनिमम सपोर्ट प्राइस की तुलना में 40 से 60 प्रतिशत कम मूल्य पर बेचा गया है। और यह जो स्थिति देखी जा रही है यह कोई नई नहीं है। पिछले पांच वर्षों में तीन वर्षों से अनाजों के संदर्भ में नकारात्मक मुद्रा स्फीति देखी जा रही है। तो अब यहां पर यह बात कही जा रही है कि अगर सरकार मौजूदा नए कानून को वापस ले लेगी तो उसके बावजूद भी अनाजों के मूल्य से संबंधित जो अस्थिरता है वह स्थिर नहीं हो पाएगी। उसका कारण यहां पर यह है कि सरकार भले ही प्रतिवर्ष तेईस फसलों के लिए एमएसपी की घोषणा करती है, लेकिन वह सीमित रहती है गेहूं और धान तक। इतना ही नहीं, गेहूं और धान से संबंधित सरकार जो भंडारण भी करती है तो वह पूरे देश में एक समान नहीं करती है, बल्कि उसमें भी कुछ ही राज्यों के किसानों को इस एमएसपी से फायदा होता है, जबकि ज्यादातर पूरब और दक्षिण के राज्यों को गेहूं और धान से संबंधित इस एमएसपी का लाभ नहीं मिलता है। आखिर इसका क्या कारण है? तो इसका जो कारण बताया जा रहा है वह यह है कि कृषि में दो चीजों का प्रवेश हुआ है। एक, कृषि में मशीनीकरण का प्रवेश हो चुका है और दूसरा, कृषि का मौद्रीकरण हो चुका है। अब ये दोनों चीजें, एक तो मशीनीकरण और दूसरा मौद्रीकरण मतलब मुद्रा का प्रयोग, इन दोनों ने कृषि क्षेत्र में नगद की मांग को बढ़ाया है। नगद की मांग के बढ़ने के कारण नॉन इंस्टीट्यूशनल सोर्स यानी मुद्रा आपूर्ति से संबंधित जो गैर संस्थात्मक स्रोत हैं, जैसे सेठ और साहूकार, तो उनके द्वारा किसान अपने नगद की मांग को पूरा करते हैं। और यही कारण है कि कृषि आगतों में इस वृद्धि के कारण लोन माफ करने की जो मांग है वह भविष्य में भी बनी रहेगी। और कृषि में आगतों में वृद्धि हुई है वह 2010-11 के बाद ज्यादा हुई है, जिसका कारण है कि उर्वरकों के लिए जो न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी की व्यवस्था सरकार के द्वारा लाई गई, इसने बाजार में उर्वरकों के दाम में वृद्धि कर दी। इसके अलावा डीजल सब्सिडी को हटाना और विद्युत के मूल्य में वृद्धि, इसने भी कृषि को और लाभकारी बना दिया है। मौजूदा केंद्र सरकार के अगर शुरुआती चार वर्षों की हम बात करें तो कृषि क्षेत्र में निवेश की मात्रा में कमी आई है और निवेश की इस मात्रा में कमी होने के कारण क्या देखा जा रहा है, कृषि आगतों में वृद्धि हुई है जबकि कृषि उत्पादों के बाजार मूल्य में कमी आई है। यह बात सही है कि कोरोना महामारी के कारण अर्थव्यवस्था में नकारात्मक वृद्धि देखी जा रही है, लेकिन कृषि क्षेत्र में अभी सकारात्मक वृद्धि देखी गई है। लेकिन इन सब के बावजूद भी, चाहे वो विमुद्रीकरण हो और चाहे कोरोना वायरस हो, इसने काफी हद तक कृषि क्षेत्र को भी प्रभावित किया है, क्योंकि अभी भी कृषि क्षेत्र में अनिश्चितता की स्थिति बनी हुई है। और अगर हम बात करें किसानों की आय की, तो किसानों की आय के संदर्भ में भी अनिश्चितता की स्थिति मौजूद है। कृषि क्षेत्र में मौजूद वर्तमान समस्याओं को दूर करने के लिए अब यह आवश्यक है कि कृषि क्षेत्र से संबंधित संरचनात्मक सुधारों पर बल दिया जाए। परंतु मौजूदा पॉलिसी फ्रेमवर्क पर अगर हम गौर करें तो हम यह पाते हैं कि इसका ज्यादातर जोर मुद्रा स्फीति प्रबंधन और राजकोषीय घाटे के प्रबंधन पर है। अगर ऐसा है तो सरकार मुद्रा स्फीति और राजकोषीय घाटे के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए या तो मूल्य स्थिरीकरण से संबंधित जो समर्थन सरकार के द्वारा किया जाता है सरकार उसको कम कर दे, या सरकार के द्वारा कृषि क्षेत्र में किए जाने वाले व्यय में या खर्चे में कमी कर दी जाए। लेकिन अगर यह सरकार के द्वारा किया जाता है तो फिर कृषि क्षेत्र में समस्याएं लगातार बनी रहेगी।
आवश्यकता इस बात की है कि कृषि क्षेत्र से संबंधित एक व्यापक नीति का निर्माण किया जाए जो कृषि क्षेत्र को मिल रही नई चुनौतियों की न केवल पहचान करे बल्कि उस चुनौतियों के विविधि-, विविधीकरण पर भी जोर दे, साथ ही साथ कृषि क्षेत्र का गैर कृषि क्षेत्र के साथ एकीकरण करे। और अगर यह किया जाता है तो इससे न केवल कृषि क्षेत्र में संरचनात्मक सुधार होगा बल्कि कृषि क्षेत्र में नवाचार के प्रयोग से कृषकों की आजीविका तो सुनिश्चित होगी ही, बल्कि जो यह अनिश्चितता का माहौल कृषि क्षेत्र में देखा जाता है उसमें भी सुधार होगा। और इन सब के अलावा सरकार की ओर से कृषि क्षेत्र को जो राजकोषीय समर्थन प्राप्त हो रहा है वह समर्थन लगातार प्राप्त होते रहना चाहिए। और अगर यह नहीं होता है तो फिर यह जो इच्छा है कि कृषकों की आय दुगुनी हो जाए तो फिर यह केवल इच्छा ही रहेगी। तो इस प्रकार हमने इस आर्टिकल के माध्यम से कृषि क्षेत्र में मौजूदा जो समस्याएं हैं उन समस्याओं पर गौर किया। इससे संबंधित यह प्रश्न कि कृषि क्षेत्र के वर्तमान समस्या का समाधान संरचनात्मक परिवर्तन में निहित है, कथन की समीक्षा करें। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।